नमस्कार दोस्तों, आज हम तीज पर कुछ अलग तरीके सेमई डेजर्ट बनाएंगे जिसके लिए मैंने दो चमच देशी घी चड़ा दिया है इसी में एक कटोरी सेमई जो रोस्टिड है और थोड़ा मैंने उसका चूरा कर लिया है भून लेंगे थोड़ा ब्राउन करेंगे इससे अगर आपके पास वाइट सेमई है थोड़ा देर तक भूने उससे सेमई का डार कलर हो गया है अब हम इसे उतार लेंगे उसी पैन में हम दो कफ दूर लेंगे और अच्छी तरह पका लेंगे ताकि ये थोड़ा गाणा हो जाए इसी में आधा कटोरी या आप अपने टेस्ट के साब से चीनी डालेए और साथ में इलाइची पाउडर या केवडा वाटर जो भी आपके पास है और डाल दीजिए दूद को रिड्यूस होने दिए थोड़ा सेमिया हम दूद में डाल देंगे और गैस को लो फ्लेम पर रखेंगे और लगातार चलाते हुए हम इसको पकाएंगे नहीं तो सेमिया नीचे लग जाएंगे लगातार चलाएंगे और जल्दी ही यह दूद घटकर थोड़ा सा रह जाएगा देखिए काफी सेमियों ने दूद को एब्सॉर्ब कर लिया है अब हम इसे ढख कर दो मिनट के लिए पकाएंगे दो मिनट के बाद देखेंगे घी छोड़ दिया है सेमियों ने अब हम गैस को बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे मेक्स्टर ठंडा हो चुका है अब हम कोई भी मोल्ड ले सकते हैं मैंने यहां मैजरिंग कप लिया है जिसमें सूखे मेवे नीचे डाल दिये हैं उपर से हम सेमिया डाल कर इसे भर देंगे चम्मच की हेल्प से हम दबा दबा कर भरेंगे इसे अची तरह मैंने प्रेशर के साथ भर लिया है अब हम इसको पलट लेंगे तो आप कोई भी शेप दें डेजर्ट मैंने तयार कर लिये है हार्ट की शेप दी है आप पेड़े की साइज में भी बना सकते हैं या बर्फी की शेप दे सकते हैं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा धन्यवाद दोस्तों